प्रियांका इस दिस्टिक से एलब हुआ अभी इन्होंने पूछा की जो उपर बैठे रहे हैं उन्होंने पूछा आपको रियल्टी बताती हूँ जो इस जोन में न्यू उचोग लेकर डिस्पेंसरी में हो चुकी है ठीक है डोक्टर प्रीटी ये डबलो एचो की फैट जो ओफीसर माई की की जो देखती हैं ठीक है तो हम तो रेगुलरी करते हैं सभी रोग करते हैं वो क्या करते हैं डबलो करते हैं बचींचे वो होते हैं जो व पही नहीं लगवाने चाहि गया जो रिटर्फल्पनक। देते हैं कि हम वैक्षिनेशन नहीं करवाएंगे हैं तो चेकियंग हुई चेकिंग कर दोर डोक्रण ित्याए मेरे छूप ह्जिफंगे समस्क्राइर bir नाले मेरे से पार तो हम डरेन इस बात पर उपर सेवन्थ फ्लोर पर मीटिंग हुई और मीटिंग में यही बोला गया कि नहीं एनम काम भी करती जिससे हमारी एनम सवीता का ट्रांसवर कल्यानपुरी कर दिया गया कि यह वैक्सिनेशन नहीं करते हैं पास वो नहीं थी हमने फिर भी दुबारा उसके लिए आवाज उठाई हमारी आशा ने हमें स्पोर्ट किया हमने बोला कि आप टीम भेजो और वैक्सिनेशन के चेकिंग करो कि कौन लोग कौन सी वैक्शिन नहीं लगरी जीरो से नबबे से जीरो आना बहुत बड़ी बात है जबकि हमारी रिपोर्ट पूरी मतलब हमारे पास हमें डर नहीं था किसी चीज का भी तो हमने फुल चैलेंज किया उन लोगों को तो चेकिंग हुई चेकिंग के दोरां डोकर वीनल आई अपने इस जो चीडियमों ओफिसे लोग जो इहां पर बैठे हैं वो जानते भी होंगे तो कि इस पर बड़ी बैस हुई थ लेकिन हमने मेश गर्वी जो हमारे मां के विजायक हैं उनको अप्लिकेशन लिखी प्लस फील्ड में जो हम काम करते थे उनको हमने मोटिवेट किया कि यह ऐसा उपर भेज रहे हैं ताकि पता चले कि लोग कितना काम करते हैं तो फिर यहीं बैस होते हुतर तीन महीने हो बच्चे कितने लगे हैं उसमें भी तो अंकर आएगा तो इस बात अवाज कोन उठाएगा एक इनम इस बात मतले होता है वो ट्रांसर कर देते हैं वो चूप बैटके ट्रांसर धरगा लेती हैं काम एनलचम की एनम करती हैं और फायदा डबलो एच्चो वाले उठाते हैं उन्हें भी बच्चा माथ एक बीब च्चा किसी को नहीं मिला आप यह बताएगें नब वैसे और जी रो रिपोर्स जाना कितनी बड़ी बात होती है जब कि हम इतनी मेनद करते हैं, साथ M.I.E.K. में कैम्स करते थे, एक M.H.I.D. करते थे और 30 से आपो हमेशा 30, 35, 40 इतने बच्चों को वैक्सिनेशन करके आते थे आप बताइए, इतनी मेनद करने के बात भी अगर कोई 0% बोलेगा तो कितना बुरा लगेगा हमने fully challenge कर दिया था, अगर आप एक मात्र एक भी बच्चा निकाल देंगे, हमें इसे इस ताइप रिजाइन कर देंगे हमें इसने तत्री बोल दिया थे, उप अगर एक मात्र बच्चा निकाल देंगे ना, मैं भी resignation letter देने के लिए ते यारू और चेकिंग होई, और एक भी बच्चा निकाल, 100% vaccination था हमारे एडिये में, ये लोग इस तरह से दबाते हैं, इनम से, ये हमारी जो इस जो इस जो उनकी सीडिया ना है, वो तक डर गई थी, उसमें हमारा सास में दिया था इस लडाई में, तो ये बास समझो, जब हमें इन से दो बचे तक भी करते हैं, लेकिन आट से चार ये खाने में अपना जो खाते हैं और वो खरते हैं, ठीक है, पेंटा, पेंटा लिया आए, पहले ये IPV की 0.5 डोज हो गई, इनको दिखा कि ये एकस्पाइरी हो रहा, फॉर्स थर्ट स्टेज में है, तो उसमें बोला जो पच्छा मिले उसको लगा दो, इनकी ये पोलिसी है, कि वैक्सिन अब खराब चारी है, खरीद ले इन लोगों ने, अब पहले वो 0.1 थी, 0.5 थी, 0.5 से 1 तक आ वही, और अब फार्ट स्टेज में हम यूज करें, फॉर्स निकर रहा, अगर सिसी पच्छी को खुश होता तक कौन जवाब देगा, हम लोग तेंगे ना, लेकिन कोई इनकी रिटन में एक अप्लिकेशन दे देगे, क्यों कि लिए सोस्ते यार मैं क्यों तू दे देगा, यही चीज है बस, यही पर यही कर सकते हैं कि इनसे रिटन लोगों आप और रहे हैं कि काम नहीं हो रहा, आप जेंगा ट्रांसर कराती है, इसी बात के लिए, कि मैंनी बोलती ही कोई बात नी चलो, ओफिस कोन जाएगा, कि वो अपना नाम खराब करना है, ठीक है, लेकिन यह जो तुमें लड़ाई है ना, वो खुड़ी लड़नी पड़ेगी, ऐसे नी बैठके कि दूसरा चेंज होगे, और दूसरी पास आउट्रीच करोगे तो आठ, ठीक है, और आठ करोगे, चैस पांच बच्चों को लगा के आना, मतलब वो वेक्सिम खराब कर देना, फिर यह दुबारा बजट लेका है, दिखाए कि हमने इतनी वेक्सिम खरीदी,